किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं खड़ा हूं इस समय किरपाल सागर के ताइवान पिंक अमरूद के बाग में। आप सबको पता है कि इस पर मैं तीन वीडियो पहले ही डाल चुका हूं और ये मेरी चौथी वीडियो है। जो मैंने दो स्प्रे एनपी के बारह इकसठ जीरो के किए थे और फिर दो स्प्रे मैंने जब फूल खिलने लगे तो मैंने एनपी के जीरो बावन चौंतीस के किए थे। उनमें मिलाया था इंसेक्टिसाइड, फंगिसाइड और बोरोन। किसान साथियों, आप देखिए मेरे अमरूद में कितने फल हैं और कितने सुंदर फल हैं। ये देखिए, आप इनकी चमक देखिए, कितने बड़े हो चुके हैं ये। ये देखिए, देखिए कितने फल हैं, कहीं भी देखो आप फल ही फल है, है ना। और अगर आप इस पौधे का रंग देखोगे या इस पौधे का रंग देखिए, इस पर भी ये फल देखिए कितने फल हैं, कहीं कोई समस्या नहीं है। जबकि मैंने जो खाद दिया था वो इसमें डीएपी और यूरिया और पोटास को गोबर की खाद में मिलाकर दिया था और बोन मील दिया था। मैंने कोई भी माइक्रो न्यूट्रिएंट उस समय नहीं दिया था, जितना भी दिया मैंने वो मैंने स्प्रे के द्वारा दिया और मेरे पौधे बिल्कुल स्वस्थ हैं। जो मैंने कार्य किए वो पिछली तीन वीडियो में बता चुका हूं। अब मैं आज केवल ये दिखाना चाहता था कि मेरे अमरूद कैसे हैं और अगर आपके अमरूद इस प्रकार नहीं है तो उनमें क्या समस्याएं हो सकती हैं। आप मेरे बाग में थोड़ा ये देखिए कि बीच में मैंने ये जुताई करवाई थी थोड़ी, और यहाँ पर कितना घास है, ये देखिए कितना घास है। ये घास बहुत खतरनाक है इस समय, लेकिन प्रकृति के सामने कोई कुछ नहीं कर सकता। अभी परसों यहाँ बहुत ज़बरदस्त एक घंटा बारिश हुई थी और मेरा इस बाग को साफ कराने का इरादा था और वो मैं नहीं करा सका। अब मुझे उसमें कुछ समय लगेगा। हाँ, जैसा मैंने इससे पहली वीडियो में बताया था कि इसमें मैंने नीचे घास में क्लोरोपाइरोफास का स्प्रे करा दिया था। उससे क्या हुआ कि जो भी कीट वगैरह, कोई हानिकारक कीट पतंगे अगर मेरे घास में थे वो सब खत्म हो जाएंगे। और एक और चीज़ बताई थी, अब ये देखिए इसके यहाँ से लेकर करीब डेढ़ फीट तक कोई भी मैंने शाखा नहीं छोड़ी। ये शाखा नहीं छोड़ी ताकि वो ज़मीन पर टच ना हो और मेरा बाग मिली बग से बचा रहे। ये दो सावधानियां मैंने बताई थी। अब मैं इसको साफ कराऊंगा। तीसरी सावधानी मैंने क्या बताई थी वो भी मैं आपको दिखा देता हूं, आइए देखिए।
ये देखिए, ये मैंने लगाए हुए हैं फ्रूट ट्रैप। ये बहुत अच्छे फ्रूट ट्रैप हैं, लेकिन इसमें मक्खियाँ बहुत कम हैं। एक बार थी वो हमने पानी में थी निकाल दी थी, लेकिन अब बहुत कम है। इसका अर्थ ये है कि मेरे बाग में इस समय fruit fly नहीं है, न तो fruit fly है न कोई कीट पतंगे हैं। आप किसी भी पौधे को देखिए, कहीं पर भी देखिए, कहीं भी कोई पौधा कीट खाया हुआ नहीं है और रंग भी देखिए अच्छा है। किसान साथियों, 100% कोई भी सफल नहीं हो सकता, कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाती है। मेरे बाग में क्या कमी रही कुछ पौधों में, आइए मैं वो आपको दिखाता हूँ। इस पौधे की पत्ती को ध्यान से देखिए, इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी है और इसमें नाइट्रोजन की भी कमी है, इसमें सल्फर की भी कमी है, इसमें नाइट्रोजन की कमी है और इसमें जैसे मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम सल्फेट है, उनकी भी कमी, यानी पूरे माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी है। ये देखिए कुछ पौधे में। इससे पहले ये पौधा थोड़ा और जो ऊपर था वो भी पीला था, तो मैंने क्या कार्य किया, ये कुछ ही पौधे हैं पूरे बाग में, मुझे पता नहीं क्यों है कि आप पूरी लाइन देखिए, इसमें इधर को ये दो पौधे देखिए बिल्कुल हरे हैं, ये यहाँ पर क्यों है, इसमें और कोई बीमारी नहीं है, लेकिन ये पीलापन है, ये माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी है, नाइट्रोजन की कमी है। हो सकता है खाद डालने में कुछ दिक्कत हुई हो या पौधे को कुछ ज़्यादा ही आवश्यकता हो इस चीज़ की। तो इसमें मैंने क्या किया, मैंने किया एनपीके तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे, पाँच ग्राम प्रति लीटर उसको लिया। मैंने मिलाया इसमें एक स्वाधीन नाम से आती है जिसका के फॉर्मूला है टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर। मैंने इसमें जिंक दिया और मैंने इसमें एक स्टिकर मिलाया और उसका स्प्रे करा। मैंने कराए इन पौधों पर दो स्प्रे और अब ये ऊपर से देखिए आपको कितना सही होने लगा, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। किसान साथियों, मेरा जो ये बाग है इसमें केवल अभी एक कमी है कि इसमें घास बहुत है और मुझे ये घास हटाना है, नहीं तो मैं पौधों को मीली बग से नहीं बचा चुकूँगा। और जो घास होता है ना, जो आपकी ज़मीन की ताकत है वो खींच लेता है, तो इसे हटाना बहुत ज़रूरी है। अब अगर एक बार ये साफ हो गया अच्छी तरह से तो बहुत दिनों तक ये नहीं आएगा और इसके बाद में जब छोटा-छोटा अगर निकलेगा तो आप उस पर किसी हर्बिसाइड का भी प्रयोग कर सकते हैं या दोबारा से फिर साफ कराइए। तो मैं इसमें क्या करूँगा कि यहाँ पर लगभग डेढ़ फीट इसके चारों तरफ हाथ से ये घास निकलवाऊंगा इस प्रकार, और जब ये घास निकल जाएगा तो बाकी जो है मैं ब्रश कटर चलवाऊंगा। आप ये देखिए ध्यान से कि मैंने छोटा ट्रैक्टर यहाँ पर चलवाया था, आपका ये भी सवाल हो सकता है कि मैंने वो ट्रैक्टर यहाँ तक क्यों नहीं चलाया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। आप ये देखेंगे ध्यान से, यहाँ पर मैंने खाद लगाया था, यहाँ तक ये थोड़ा सा गड्ढा बना हुआ है, यहाँ तक मैंने खाद लगाया था, तो मुझे पता है इसकी जड़ें यहाँ तक आ गई होंगी। अगर गलती से आपके ट्रैक्टर का रोटावेटर यहाँ पर आ गया और कोई जड़ कट गई तो आप ये सोचिए पौधा रिएक्ट करेगा और आपके फल ड्रॉप भी हो सकते हैं। ये बहुत ध्यान करना है। ये केवल मैंने बीच में चलवाया है ताकि घास में आजकल चारों तरफ धान लगे हुए हैं तो कोई सांप वगैरह आ जाते हैं, ऐसे जानवरों से बचने के लिए जो आपका चलने का रास्ता है या वो स्प्रे करने के लिए है, वो बिल्कुल आप सुरक्षित रहें और वो सही रास्ता आपको मिल जाए। और फिर यहाँ पर ब्रश कटर से करा दीजिए। अगर आप सही खाद और माइक्रोन्यूट्रिएंट यानी सूक्ष्म तत्वों का प्रबंधन करते हैं तो आपके पौधे में कभी भी फल गिरने की, जो मुझे सबसे ज़्यादा लोग लिखते हैं, या वो छोटे-छोटे फूल से जब फल बनता है वो गिर जाते हैं, या बाद में फल मक्खी आती है, वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। अगर आप मेरी ये चारों वीडियो में देखकर अपना नोट्स बनाएंगे और उसी प्रकार कार्य करेंगे, इस बात को मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। ये देखिए कितने सुंदर अमरूद हैं ये बने हुए, और इस बार मेरी बहुत इच्छा, आप देखिए किसी भी पौधे पर देखिए और कितने चमकीले हैं कि भर भर कर अमरूद आएंगे और मेरे यहाँ से भर भर कर टोकरियाँ जाएंगी और कितना अमरूद उतरेगा उस सब का हिसाब मैं आपको दूंगा। कि इसमें मैंने बताया था ये लगभग तीन एकड़ का बाग है, पूरे तीन एकड़ में पौधे नहीं हैं, बारह सौ के करीब पौधे हैं, तो उनसे कितना अमरूद लेगा ये सब बताऊंगा। लेकिन इसके लिए देखते रहिए अमेजिंग किसान चैनल। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।